Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan स्टेट की provisional merit list second round के लिए जारी हो चुकी है और ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में काफ़ी सारे कैंडिडेट की बढ़ोतरी हुई है। अभी इस प्रोविजनल मेरिट लिस्ट को देख करके स्टूडेंट के काफ़ी सारे कमेंट्स इस बात के लिए आ रहे हैं कि सर हमें second round में seat मिल गई, क्या हमें second round की seat ज्वाइन करनी चाहिए या फिर Rajasthan में ही वेट करना चाहिए। तो इसको समझाने के लिए मैं आपको ये क्लियर बता देता हूं कि जो अभी seat मैट्रिक्स आया है second round के लिए, उसमें जिन कैंडिडेट्स की 21,001 रैंक है उसकी स्टेट रैंक 3226 है। अगर ये first round का हम इसमें कंपैरिजन करें तो जिस कैंडिडेट की सेम रैंक यानी कि 21,001 ऑल इंडिया रैंक पर जो स्टेट रैंक थी वो first round के लिए 3,117 थी। अगर इन दोनों का हम डिफरेंस देखें तो इस बार 109 कैंडिडेट्स की बढ़ोतरी हुई है Rajasthan स्टेट में second round के लिए। अगर हम 21 का देखें तो उसमें सिर्फ 4 कैंडिडेट की ही बढ़ोतरी हुई थी, यानी 4 कैंडिडेट ही इंक्रीमेंट हुए थे second round के लिए, लेकिन इस बार 109 कैंडिडेट्स की बढ़ोतरी हो चुकी है second round के लिए। यानी कि अभी ऐसे काफी सारे स्टूडेंट्स बचे हुए हैं जिन्होंने first round में registration नहीं किया था, अभी वो second round में उन्होंने registration किया है और वो Rajasthan में पार्टिसिपेट करेंगे second round के लिए। दूसरी बात, मैंने पहले भी वीडियो बना के बताया था कि जो seat मैट्रिक्स आया है तो इसमें first round में जो ज्वाइनिंग हुई है इस बार 77% स्टूडेंट ने ज्वाइन कर लिया है और जब पिछली बार देखा जाए तो इसमें 61% स्टूडेंट ने ज्वाइन किया था। तो मैं फिर बता रहा हूं कि Rajasthan स्टेट के लिए ये चिंता की बात है कि इस बार Rajasthan स्टेट के second round में Cutoff ज्यादा जाने की पॉसिबिलिटी है। हालांकि first round से ज्यादा तो नहीं जाएगी, लेकिन जो पिछला अगर हिसाब किताब देखें तो इसमें Rajasthan स्टेट में हम पिछली Cutoff से Idea नहीं लगा सकते, क्योंकि पिछली बार बढ़ोतरी भी कम हुई थी स्टूडेंट की second round के लिए प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में, और इसके बाद में सीटें भी काफी आई थी second round के लिए। तो इस बार सीटें भी कम है और बढ़ोतरी भी ज्यादा है इसमें। तो जिन कैंडिडेट्स को, जिनके मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं, जिन कैंडिडेट्स को ऑल इंडिया में seat मिल गई है और वो Rajasthan स्टेट के लिए वेट ना करें, ऑल इंडिया में आपको अच्छी seat मिली होगी वो seat आप ज्वाइन कर लें, क्योंकि रिस्क से अच्छा है जो आपको मिला है वो ज्वाइन कर लें तो आपके लिए बेटर रहेगा। क्योंकि इस बार Rajasthan स्टेट के लिए हमें ये जो दो जिस प्रकार के संकेत मिल रहे हैं प्रोविजनल मेरिट लिस्ट से और seat मैट्रिक्स से, वो ठीक नहीं है। तो जिन कैंडिडेट्स को ऑल इंडिया में अच्छी seat मिल गई है वो ऑल इंडिया में ज्वाइन कर लें, Rajasthan के चक्कर में अगर रहेंगे तो उनको रिस्क रहेगा इसमें। तो ये जानकारी थी उन बच्चों के लिए जो काफ़ी सारे कमेंट्स कर रहे थे कि हमें ऑल इंडिया में ये कॉलेज मिला है, ये हमें ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए या Rajasthan में ही वेट करना चाहिए, तो आप ऑल इंडिया में ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।